इन दुनों निमार सहित खरगों जीले में भीसन गर्मी का प्रकोप लोग झेल रहे हैं। ऐसे मगर आप भी यह मानते हैं कि बच्चों का इम्मुनिटी पावर मजबूत होता है। वे कुछ भी खाएं सब कुछ डाइजेस्ट कर लेंगे। तो यह आपकी गलत फहमी है। गर्मी के मोसम में बच्चों के खान पान का विशेश तहां ढखना चाहिए। अन्यथा टाइफाइड डियाइडरेशन जैसी बीमारियां बच्चों को खो सकती है। जिले में पदेश्ट डॉक्टर सौपनिल सिरिवास्तो ने लोकलेटिन को बता है कि जिले में गर्मी जादा है। टेंपरेचर 44-45 जिगरी के असपास बना हुआ है। ऐसे में माता-पिता के लिए जरूरी है कि बच्चों को वही चीजे खिलाए जो सहत के लिए फाइदे मन हो और किसी प्रकार से नुक्सान नहीं पहुँचाए। क्योंकि गलत चीजों का सेवन करने से बच्चों की सहत पर बुरा असर पड़ता है। बच्चे डिहाइडरेशन, टाइफाइड जैसे बीमारियों सग्रसित होकर बीमार पर सकते हैं। बीमारीमार का मप्रफश नहीं करने सब्सक्राइब देना स्वक्राइब बार के लाँचों के बच्चों को से मिसालिग फूट के साथ चांए वह थीजिए जिसे उनके अंदर पानी की कमीना हो पाई, गड़ बेलेंस बना रहे एं। कुप साल का लूप इस समय दो बिदोगा से उपर के बाच्चों को फूर खाने के साथ पाणी की प्रचुर मात्रा में पिलाना चाहिए उद इस समय ढखना चाहिए कि बहार का खाना ज्यादा था अवएड करना चाहिए अगर आउशक्ता ना हो तो बच्चों को लेकर घर से बाहर ना निकले अगर आउशक्ता काम होने पर ही बच्चों को बहार निकले आजकल तो जो महिना चल रहा है इसमें बुखार में भी डिहाइडरेशन हो सकता है उल्टी दस्त में भी डिहाइडरेशन हो सकता है तो डिहाइडरेशन का विशेश रूप से ध्यान लखना चाहिए और मावाब को दिहाइड्रेशन के लक्षन घर पर पता चल जाला चाहिए कि दिहाइड्रेशन के मेंली लक्षन होते हैं, बच्चा चिपचिरा हो जाता है, सूस्त पढ़ जाता है, टॉयलेट करना कम कर देता है, तो अगर ऐसी कोई भी इस्तितिती हो तो पुरंत अस्पतार लेके आए, लोकलेटिन के लिए खरगों से दीपक पांडी की रिपोर्ट